नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आज रविवार है तो रविवार विशेष का दिन है। आज बात करूंगा आपको आगाह करने के लिए एक खतरे के प्रति, सचेत करने के लिए। और ये खतरा सिर्फ आप पर नहीं है, आपकी भावी पीढ़ियों के लिए भी खतरा है, देश के लिए खतरा है, देश के भविष्य के लिए खतरा है, देश में डेमोक्रेसी के लिए खतरा है और सनातन धर्म पर खतरा है, तो हमारी संस्कृति पर भी खतरा है। तो ये खतरा क्या है, इसको मैं दो चीज़ों से समझाने को, बताने की कोशिश करूंगा। एक, अभी फैमिली हेल्थ सर्वे जो आता है, उसका जो पांचवा संस्करण आया है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का, उसके आंकड़े आए। उसके आंकड़ों से कई तरह की चर्चाएं शुरू हुई हैं। जो लेफ्ट लिबरल बिरादरी है, जो हर हालत में, हर मुद्दे पर और हर सूरत में मुसलमानों का समर्थन करती है, अल्पसंख्यकों के उत्पीड़न के नाम पर, दूसरे मुद्दों पर, और उसकी नज़र में हिंदू और सनातन धर्म को मानने वाले वो विलेन हैं, वो खलनायक हैं, दरअसल वो आतताई हैं, वो अत्याचार करते हैं। दुनिया भर में हिंदुओं की ये इमेज बनाने की कोशिश हो रही है। तो उन्होंने जैसे यूरेका मोमेंट था उनके लिए कि मिल गया। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो टीएफआर है, टोटल फर्टिलिटी रेट, उसमें मुसलमानों के टोटल फर्टिलिटी रेट में बहुत तेज़ गिरावट आई, 46.5% की गिरावट आई है, और हिंदुओं के टीएफआर में 41.2% की गिरावट आई है। तो कहना शुरू कर दिया कि देखिए, ये झूठा आरोप लगाया जा रहा है कि मुसलमान आबादी बढ़ा रहे हैं, मुसलमानों की आबादी बढ़ रही है, हिंदुओं की आबादी लगातार बहुत तेज़ी से घट रही है। तो ये ये सब जो है प्रोपेगेंडा था संघ परिवार का, बीजेपी का, मोदी का और और राइट विंग जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उनका ये प्रोपेगेंडा था। अब ज़रा ध्यान से सुनिए कि इसमें पेच कहाँ है। जब ये सब दावा करते हैं ये लोग, ये भूल जाते हैं कि जब बेस रेट बहुत हाई हो तब परसेंटेज में जब आप बात करते हैं तो वो एग्जरेट हो जाती है, वो बढ़ा चढ़ा कर आती है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे वन जो पहला हुआ था, उसमें मुसलमानों की टीएफआर, टोटल फर्टिलिटी रेट, यानी प्रति महिला जो है बच्चा पैदा करने की जो दर होती है वो होती है टोटल फर्टिलिटी रेट, वो थी 4.41।
और हिंदुओं में कितनी थी? 3.3। तो इतना अंतर था। मुसलमानों में टीएफआर अब अपने एक तरह से चरम पर था। वहाँ से परसेंटेज टर्म्स में बात करेंगे आप तो सही तस्वीर सामने नहीं आएगी। अब देखिए, जो रिप्लेसमेंट लेवल ऑफ टीएफआर है वो मुसलमानों का है 2.36 और हिंदुओं का है 1.94। इसका क्या मतलब है? ये सब आंकड़े जो मैंने बताए उनका निष्कर्ष क्या, सार क्या है? इस आंकड़ों की बाजीगरी से थोड़ा हटते हैं। इसका सार यह है कि आने वाले कई दशकों तक मुसलमानों की आबादी हिंदुओं की आबादी से ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती रहेगी। हिंदुओं की आबादी उस, उस गति से नहीं बढ़ेगी जिस गति से मुसलमानों की आबादी बढ़ेगी। खतरा नंबर एक। खतरा नंबर दो कि मुसलमानों की और ईसाइयों की आबादी, ईसाइयों की बात अलग से करते हैं थोड़ी सी, मुसलमानों और ईसाइयों की, वैसे ये दोनों धर्म ऐसे हैं जो अपनी आबादी बढ़ाने का, एक्सपेंशन का लगातार प्रयास करते हैं, भारत में नहीं दुनिया भर में। और उसका सबसे बड़ा औजार होता है वो है कन्वर्जन, धर्म परिवर्तन। तो मुसलमानों में एक और एडिशनल चीज़ होती है और वो है घुसपैठ। घुसपैठ और कन्वर्जन, ये दो फैक्टर्स अगर आप इग्नोर कर देंगे तो आप जो डेमोग्राफिक चेंज होने वाला है, हो सकता है, जिसकी आशंका है, उससे गाफिल हो जाएंगे, उससे लापरवाह हो जाएंगे, फिर आप सही नतीजे पर नहीं पहुंच पाएंगे। इसके मुकाबले हिंदुओं में जो घर वापसी है, जो लोग धर्म परिवर्तन करके हिंदू क्रिश्चियन बन गए या मुसलमान बन गए, उनकी वापसी का कार्यक्रम आप समझिए कि नहीं के बराबर है। उसमें कोई संस्थागत रूप से कोई प्रयास नहीं होता। इक्का दुक्का जो होते हैं वो भी, उनको भी डराया धमकाया जाता है। जो लोग वापस आते हैं हिंदू धर्म में, उनका कोई रखवाला नहीं, उनका, उनका कोई पूछने वाला नहीं, तो इसलिए ये कार्यक्रम चलता नहीं। तो इसलिए जो है हिंदुओं की ओर से इस तरह का कोई प्रयास होता ही नहीं। अब जो कहा जा रहा है, देखिए क्लाइमेट चेंज भी डेमोग्राफी को बदलने में बड़ी भूमिका निभाएगी। तो क्लाइमेट चेंज का जो असर होगा, कहा जा रहा है भारत और आसपास के जो देश हैं उनमें सबसे ज़्यादा बांग्लादेश में होने वाला है। तो बांग्लादेश से घुसपैठ भविष्य में बढ़ेगी। जब वहाँ भुखमरी आएगी, जब वहाँ अभाव आएगा, तो वहाँ से घुसपैठ बढ़ेगी भारत में, वो दबाव बढ़ेगा, यहाँ मुसलम, मुस्लिम आबादी बढ़ेगी। अब आप देखिए असम का ही उदाहरण लीजिए। 2001 में 2001 का जो सेंसस था उसमें असम में मुस्लिम आबादी 30.9% थी और 2011 का जो सेंसस हुआ उसमें 34.2% हो गई। तो ये केवल टीएफआर के कारण नहीं बढ़ी, ये घुसपैठ और धर्म परिवर्तन, इन दोनों फैक्टर्स को जोड़ेंगे तब आप सही नतीजे पे पहुंचेंगे कि आबादी इतने कम समय में 10 साल में इतनी ज़्यादा कैसे बढ़ गई। और आप ऐतिहासिक रूप से देखिए तो हिंदुओं की आबादी घटाने के कई अभियान चले, भले ही वो सीधे आबादी घटाने के मकसद से न किए गए हों। केरल का मोपला विद्रोह, हजारों लाखों की संख्या में हिंदू मारे गए। खिलाफत आंदोलन, जिन्ना का डायरेक्ट एक्शन डे की कॉल, आर्य समाज के प्रमुख स्वामी दयानंद सरस्वती की हत्या, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में हिंदुओं का सफाया, साथ-साथ कश्मीर को कैसे भूल सकते हैं। कश्मीर घाटी में जिस तरह से हिंदुओं का सफाया हुआ वो तो बहुत पुराना अतीत नहीं है, वो तो 1990 के दशक की बात है। इन्हीं सब वजहों से हिंदुओं में मुसलमानों का डर ज़्यादा है ईसाइयों से। हालांकि ईसाई भी यही करते हैं, लेकिन उन वो धर्म परिवर्तन कराते हैं, चुपचाप कराते हैं। ईसाइयों ने एक नया तरीका खोजा है जो क्रिप्टो क्रिश्चियंस का है कि धर्म परिवर्तन कराते हैं, लेकिन उनको उनसे कहते नहीं कि तुम सार्वजनिक रूप से स्वीकार करो कि तुमने धर्म परिवर्तन कर लिया, ईसाई बन गए हो। उनको हिंदू बने रहने देते हैं। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर धर्म परिवर्तन दलित समाज और आदिवासी समाज में किया जाता है, तो उनको आरक्षण का लाभ से वो वंचित ना हो जाएं, इसलिए उनसे कहा जाता है कि सार्वजनिक रूप से अपने को हिंदू बताते रहो। इसलिए क्रिश्चियन पॉपुलेशन कितनी है ये पता ही नहीं चलता, इसकी सही जानकारी हमारे पास है ही नहीं। आज़ादी के समय 2.3% थी क्रिश्चियन पॉपुलेशन, आज भी वही है परसेंटेज में। ये कैसे हो सकता है? इतने बड़े पैमाने पर कन्वर्जन हो रहा है, बाहर से पैसा आ रहा है इतना कन्वर्जन के लिए, दसियों हज़ार करोड़ रुपए आ रहा है, साल दर साल आ रहा है, लंबे समय से आ रहा है। नॉर्थ ईस्ट में देखिए कितने बड़े पैमाने पर परिवर्तन हुआ। उसके अलावा आप पंजाब में हो रहा है, बिहार में हो रहा है, उत्तर प्रदेश में हो रहा है, दक्षिण में तमिलनाडु में आप देखिए, केवल बाकी चीज़ें छोड़ दीजिए, चर्चों की संख्या जिस हिसाब से बढ़ रही है उसकी गिनती कर लीजिए, उससे आपको समझ में आ जाएगा। तो जो राज्य पाकिस्तान बांग्लादेश की सीमा के करीब है, घुसपैठ का खतरा वहाँ ज़्यादा है। और मत भूलिए कि 1941 के सेंसस के हिसाब से भारत में, अविभाजित भारत में मुसलमानों की आबादी 27% थी, सिर्फ 27%। उन्होंने देश का विभाजन करवा लिया। आज अगर आप भारत, बांग्लादेश और पाकिस्तान को मिला दें तो संयुक्त जो देश बनेगा उसमें मुसलमानों की आबादी 32.33% होगी। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि क्या हो सकता है। और हिंदू धर्म के विस्तार में सबसे बड़ी बाधा पैदा की है सरकार ने।
आज़ादी के बाद से हिंदू धर्म स्थलों का प्रबंध सरकार ने अपने हाथ में ले लिया। सर मतलब इसका मतलब ये है कि सरकार मानती है कि क्रिश्चियन अपने धर्म स्थलों का प्रबंधन कर सकते हैं, मुसलमान कर सकते हैं, लेकिन हिंदू नहीं कर सकते, वो नाकारा है, निकम्मे हैं, इसलिए उसको सरकार को लेना चाहिए। आज़ादी से अब तक मंदिरों से लाखों करोड़ की कमाई सरकार की हो चुकी है, लेकिन वो हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति, सनातन संस्कृति के विकास पर, उसके विस्तार पर उसमें से खर्च नहीं होता है। तो ये बातें मैंने जो कही वो थोड़ा एब्स्ट्रैक्ट लग सकती है आपको, बहुत जो है सगुण नहीं लगेंगी शायद। तो थोड़ी सगुण बात करता हूँ कि कैसे परिवर्तन होता है, वो उदाहरण, ठोस उदाहरण दे रहा हूँ जो हो चुका है। क्या हो सकता है, क्या होगा, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। लेबनान का नाम सुना होगा आपने, वेस्ट एशिया का छोटा सा देश है। अगर आप समझ लें कि लेबनान इस्लामी देश कैसे बना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि भारत कितने बड़े खतरे के दरवाजे पर खड़ा है और इस खतरे से हम बिल्कुल लापरवाह हैं। देखिए, पहली बात तो ये समझ लीजिए, इस्लाम का ये मानना है कि गैर मुस्लिम घटिया होते हैं और मुसलमानों को गैर मुस्लिम देश में रहना नहीं चाहिए। अगर रहते हैं, अगर रहना पड़े तो उसको इस्लामी देश में बदलने का प्रयास करते रहना चाहिए। इस बात को याद रखिए, इस बात को कभी मत भूलिए, तब आपको समझ में आएगी समस्या की जड़। सेवेंटीज़ में, नाइनटीन सेवेंटी, सेवेंटी वन के आसपास लेबनान वेस्ट एशिया में इजराइल के अलावा एकमात्र नॉन मुस्लिम मेजॉरिटी देश था और इजराइल के अलावा एकमात्र डेमोक्रेसी थी। आप समझिए, इस्लाम और डेमोक्रेसी का भी बैर है। जहाँ इस्लाम आएगा वहाँ डेमोक्रेसी नहीं रहेगी। तो लेबनान की डेमोक्रेसी ही उसके लिए घातक बन गई। लेबनान की राजधानी बेरूत को एक समय पूर्व का पेरिस कहा जाता था। संपन्न लोग थे, खुशहाल लोग थे, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ में विश्वास रखते थे। यहाँ कल्चरल डाइवर्सिटी थी। अब आप तुलना करते रहिए लेबनान से भारत की और फिर आप देखिए कि आप कहाँ पहुँचते हैं। डेमोक्रेसी थी, non Muslim majority population, cultural diversity, सबको साथ लेकर चलने की कोशिश। ऑटोमन एम्पायर के ख़त्म होने के बाद लेबनान और सीरिया दोनों फ्रांस की कॉलोनी बन गए, उपनिवेश बन गए। लेकिन 1944 में जब डी कॉलोनाइजेशन का समय आया तो जब दो, दो देश बने, फिर से स्वतंत्र हुए ये लेबनान और सीरिया, सीरिया इस्लामिक कंट्री बना और लेबनान जो है वो क्रिश्चियन मेजॉरिटी कंट्री। पहले से क्रिश्चियन थे यहाँ, काफ़ी बड़ी संख्या में थे। और देश बनते ही सीरिया डिक्टेटरशिप बन गया और लेबनान में डेमोक्रेसी आ गई फिर से। अब आज़ादी मिलते ही आसपास के मुस्लिम देशों ने लेबनान पर आक्रमण शुरू कर दिया। और ये बात ध्यान से सुनिए, बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनिए। इस्लाम शरणार्थियों को अपना फुट सोल्जर मानता है। आप देखेंगे कि दुनिया में कहीं भी मुसलमान पर संकट आए, कोई मुस्लिम देश सहायता के लिए आगे नहीं आता। कोई मुस्लिम देश मुसलमानों को शरण नहीं देता है। किसी मुस्लिम देश में मुस्लिम शरणार्थी नहीं आते हैं, किसी और धर्म के तो आने का सवाल ही नहीं, मुसलमानों को भी शरणार्थी के रूप में आने की इजाज़त नहीं है। क्यों? क्योंकि वो तो पहले से इस्लामी देश हैं, उनको वहाँ जाना है जिनको इस्लामी देश बनाना है। इस्लामी देश डिक्टेटरशिप हैं तो तख्ता पलट की इसकी उसकी कोशिश होती रहती है। तो जो इनके यहाँ सिविल वार हो जाए, गृह युद्ध हो जाए, तो उसको भी अपने धर्म के एक्सपेंशन का वो अवसर मानते हैं। वहाँ से जो गृह युद्ध होगा, लोग परेशान होंगे तो भागेंगे, भागकर कहाँ जाएंगे? आसपास के जो गैर इस्लामी देश होंगे वहाँ शरणार्थी बनेंगे। अब ये, ये जहाँ शरण लेते हैं उनमें से ज़्यादातर जो गैर इस्लामी देश हैं वो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ होती हैं, तो वहाँ लोगों को अधिकार मिलते हैं, कानूनन अधिकार मिलते हैं, अच्छी सुख सुविधा मिलती है, पढ़ाई लिखाई से लेकर रोज़गार तक हर तरह की सुविधा मुहैया कराई जाती है, तो उनका विकास होता है, तो आबादी बढ़ने लगती है। सेवेंटीज़ में जॉर्डन और सीरिया ने लेबनान में शरणार्थी भेजना शुरू किए और ये योजनाबद्ध ढंग से हुआ। आप तुलना कर लीजिए पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, अफगानिस्तान से जो शरणार्थी आते हैं, जो आए हैं, असल में सीए का विरोध क्यों हो रहा है अपने देश में? इसीलिए कि मुस्लिम शरणार्थियों को नहीं आने देना है, उसमें प्रोविज़न है, केवल वही आ सकते हैं, उन्हीं को नागरिकता मिलेगी जो गैर मुस्लिम हैं, क्योंकि ये तीनों इस्लामी देश हैं। तो वहाँ धर्म के आधार पर इनका परसिक्यूशन हुआ, उत्पीड़न हुआ, इसलिए अगर वो भाग कर आते हैं, आना चाहते हैं, शरण लेना चाहते हैं भारत में, तो यहाँ भारत की नागरिकता मिल सकती है। इसीलिए उससे जो इस्लामीकरण का एजेंडा है वो कमज़ोर पड़ता है, इसलिए सीएए का विरोध हुआ। उनको मालूम है कि सीएए से भारत के मुसलमान पर कोई असर नहीं पड़ेगा, उसकी नागरिकता, उसके अधिकार, इन पर कोई असर नहीं पड़ने वाला, ये जानते हैं वो। लेकिन उनको मालूम है कि अगर ऐसा होने दिया उन्होंने तो जो इस्लामीकरण, भारत के इस्लामीकरण का जो प्रोजेक्ट है उसमें एक कमी आ जाएगी, एक बाधा आ जाएगी। अब शरणार्थी आते हैं तो उसके बाद इनकी क्या कोशिश होती है कि सरकारी संस्थाओं में घुसो, सरकारी संस्थाओं में घुसो और उसके बाद फैक्ट्री में, दूसरे दफ्तरों में। अब ये लेफ्टिस्ट बन जाते हैं। दुनिया भर का आप इनका तरीका देख लीजिए, ये लेफ्ट के साथ अलाइन कर जाते हैं, लेफ्ट इनको कवर देता है। भारत में भी देख लीजिए, मुसलमानों को समर्थन सबसे ज़्यादा लेफ्ट से मिलता है, इंटेलेक्चुअल सपोर्ट, ग्राउंड सपोर्ट, दूसरी तरह हर तरह का सपोर्ट। तो क्या हुआ लेबनान में? जो शरणार्थी आए, जो मुसलमान आए, जो घुसपैठिए आए, वो लेफ्टिस्ट बन गए और क्रिश्चियन मेजॉरिटी वाला लेबनान के क्रिश्चियंस जो है वो राइटिस्ट हो गए और दुनिया भर में, दुनिया भर का मीडिया जो है उनके खिलाफ लिखने लगा। फिर यही समय आता है जब इंटरनेशनल लेवल से इस्लामिक देश इनकी सहायता के लिए आते हैं। ये जो अभी कतर से हुआ ना और बाकी इस्लामी देश आए, ये उसी का नमूना है। इसीलिए वो मुसलमानों को संदेश है इस देश के। उसके बाद फिर ग्लोबल मीडिया का रोल आ जाता है। ग्लोबल मीडिया हमलावर हो जाता है। वो कहता है जो मेजॉरिटी में है वहाँ क्रिश्चियन थे, यहाँ हिंदू हैं भारत में, उनको बताता है कि ये अल्पसंख्यकों का शोषण कर रहे हैं, अत्याचार कर रहे हैं, उनको बराबरी का हक नहीं दे रहे हैं, उनका हक मार रहे हैं। इस तरह की खबरें चलने लगती हैं दुनिया भर में, जो भारत के खिलाफ हो रहा है, जो लेबनान के साथ हो चुका है। नतीजा ये हुआ कि लेबनान में जो मुसलमान थे उनको ग्लोबल इस्लाम का समर्थन मिलने लगा। कुछ लाख ईसाई लेबनान के वो अपने ही देश में आतताई बन गए। तुलना कीजिए, लगातार तुलना करते रहिए कि लेबनान में क्या हुआ और भारत में क्या हो रहा है। उससे आपको अंदाज़ा लगेगा कि हम किस ओर जा रहे हैं। धीरे धीरे कई शहरों में ये मेजॉरिटी में होते गए और उन पर कब्जा होता गया और धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते लेबनान में मुस्लिम आबादी 44 परसेंट पे पहुंच गई। 44 परसेंट पे पहुंची तो गृह युद्ध शुरू कर दिया। गृह युद्ध शुरू हुआ तो सीरिया ने हथियार और शरणार्थी दोनों भेजने शुरू किए, यानी हथियार के साथ साथ उसके पीछे का हाथ भी भेजना शुरू किया। और ये गृह युद्ध चला 10 साल। भारत में, जम्मू कश्मीर में जो आतंकवाद चल रहा है, पाकिस्तान का पाला पोसा हुआ, हम 30 साल से उसको झेल रहे हैं। हम लेबनान जैसे छोटे से देश नहीं हैं, हमारी संस्कृति इतनी कमज़ोर नहीं है, हमारी संस्कृति की जड़ें बहुत गहरी हैं। लेकिन इसकी वजह से इस गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए कि हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। हमारा बहुत कुछ बिगड़ चुका है और आज से नहीं, सैकड़ों साल से बिगड़ रहा है। और जब गृह युद्ध समाप्त हुआ तब तक मुसलमान वहाँ मेजॉरिटी में आ गए थे और लेबनान जो क्रिश्चियन मेजॉरिटी देश था वो मुस्लिम मेजॉरिटी देश हो गया, इस्लामिक देश हो गया। आज लेबनान में मुस्लिम आबादी 63 परसेंट है। इसीलिए कहते हैं कि no war with Islam is local.
इस्लाम ऑलवेज थिंक्स ग्लोबल. ये जो आपको देखने को मिला, कतर से जो कुछ हुआ, उसके बाद सऊदी से लेकर कुवैत और तमाम देश कूदे, वो उस, उसी का संकेत है कि जब भी ऐसा संकट आएगा, जब भी ऐसा अवसर आएगा, ग्लोबल इस्लाम भारत के मुसलमानों के साथ खड़ा नज़र आएगा। आज जो परिस्थिति हुई है कि वो एक सीमा के बाद समर्थन में नहीं आ पाए, उसका एकमात्र कारण नरेंद्र मोदी हैं। इस बात को मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ। और आज बहुत से लोग हो सकता है नहीं मानेंगे इसको, लेकिन आज से पाँच, दस, पंद्रह साल बाद उनको इस बात का एहसास होगा कि मैं जो कह रहा हूँ बिल्कुल सही बात थी। आज ग्लोबल इस्लाम और भारतीय मुसलमान के बीच के संबंध और प्रगाढ़ नहीं हो रहे हैं और मदद नहीं मिल मिल रही है, तो उसके बीच में एकमात्र एक आदमी खड़ा है जिसका नाम नरेंद्र मोदी है। हमारे यहाँ खतरा इसलिए भी ज़्यादा है कि हम तीन इस्लामी देशों से घिरे हुए हैं, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान। बांग्लादेश उस तरह से होस्टाइल नहीं है, लेकिन पाकिस्तान और अफगानिस्तान तो होस्टाइल भी है। आतंकवादी वहाँ से आ रहे हैं, पूरे देश में आतंक फैलाने की लगातार कोशिशें हो रही हैं। और जिस तरह का बलवा, जिस तरह का दंगा देश में हो रहा है बेवजह के मुद्दों पर, वो इस बात का संकेत है कि योजना, फिर कह रहा हूँ कि ये लोकल मामला नहीं है, स्थानीय नहीं है, ये ग्लोबल साजिश का, अंतर्राष्ट्रीय साजिश का हिस्सा है, जिसको हम स्थानीय मुद्दों से, स्थानीय मामलों से, स्थानीय लोगों से जोड़कर इस इस समस्या को वहीं तक सीमित कर देना चाहते हैं। जो लेबनान में हुआ वही बिल्कुल हूबहू रिपीट हो रहा है। मुसलमान और लेफ्ट मिल गए और हिंदुओं को दक्षिणपंथी बताकर दुनिया भर में उन, उनके उनके खिलाफ अभियान चलाया जाने लगा। हिंदू आतंकवाद की बात होने लगी, हिंदुओं के खिलाफ विश्व जनमत बनाने की कोशिश होने लगी। और दुर्भाग्य की बात यह है कि इसमें एक बड़ी संख्या में हिंदू भी शामिल हैं। दोनों समुदाय के लोग मिलकर रहें, इसमें किसी को कहीं से एतराज़ नहीं है। लेकिन ये जो विस्तारवादी मानसिकता है, ये जो मानसिकता है कि सिर्फ हमारा धर्म अच्छा है बाकी खराब है, ये जो मानसिकता है कि जो हमारे धर्म को नहीं मानते, हमारे मजहब को नहीं मानते, उनको जीवित रहने का अधिकार नहीं है, ये समस्या है। ये जो दारुल हरब की कामना है, ये समस्या है। इस समस्या को पहचानिए, क्योंकि उसका निदान, उसका उसका हल आप तभी कर सकते हैं जब उसको पहचानेंगे। और इसके लिए इन आतंकवादी गतिविधियों, इन दंगाइयों के पास ही पैसा नहीं आ रहा है, बड़े पैमाने पर मीडिया के एक एक बड़े हिस्से के पास भी पैसा आ रहा है।
और आज से नहीं आ रहा है। सोवियत संघ के ज़माने में किन संपादकों के पास, किन नेताओं के पास, किन नौकरशाहों के पास पैसा आता था, ये सब अब पूरी दुनिया जानती है। और आज भी फंडिंग करने वाले बहुत सी संस्थाएं हैं, बहुत से लोग हैं, बहुत से देश हैं जो चाहते हैं भारत कमज़ोर हो, जो चाहते हैं भारत गृहयुद्ध की ओर जाए, जो चाहते हैं भारत में अशांति हो, जो चाहते हैं भारत का विकास रुके। ये सब ताकतें मिली हुई हैं। खतरा यहाँ है। आपका भविष्य, आपके बच्चों का भविष्य खतरे में है। इस खतरे को पहचानिए, सजग रहिए, सोचिए कि इससे निपटने के लिए क्या करना है, क्या तैयारी करनी है। अगर समय रहते आप चेते नहीं, हम आप चेते नहीं, तैयार रहिए कि एक दिन भारत का भी हश्र लेबनान जैसा हो सकता है। होगा, मुझे ऐसी उम्मीद नहीं है। मुझे पूरा यकीन है, पूरा भरोसा है कि ऐसा कभी हो नहीं पाएगा। लेकिन अगर हम सोते रहे तो ऐसा हो भी सकता है। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।